साथियों, मैं किसी की निंदा नहीं करता, लेकिन ये तस्वीर आप देखिए, ये तस्वीर उस व्यक्ति की है जो व्यक्ति कहता था कि प्रधानमंत्री जी अपने माता जी से मिलते हैं तब भी कैमरा को साथ लेकर जाते हैं। अब चुनाव में यह व्यक्ति आ चुका है और कैमरे में इसकी माँ और ये दोनों नजर आ रहे हैं, तो आप क्या कहेंगे? इनका नाम बताऊंगा आखिर ये कौन है और ये प्रधानमंत्री पर क्यों शिकंजा कस रहे हैं, और इन्हीं के पीछे थोड़ी और कहानी छुपी है भाई रोहित वेमुला की। रोहित बेमुला वो जो पढ़ने में होशियार था, उसको जातीय चक्कर में फंसाकर उसको डिप्रेशन में डाला गया और आखिरकार उसने आत्महत्या कर ली। आज स्मृति ईरानी को भी इस केस से छुटकारा मिल चुका है और तमाम लोग इस केस से छुटकारा पा चुके हैं। उसके बारे में बताऊंगा, रोहित वेमुला की सनसनी हत्या के बारे में भी बताऊंगा। लेकिन बड़ी खबर यह है कि इस तस्वीर को आप देखिए, इस तस्वीर को देखने के बाद आप धोखा मत खाइएगा। ये जो तस्वीर है राहुल गांधी की है, लेकिन राहुल गांधी और बीजेपी में कोई फर्क बिल्कुल नहीं है। ये भले ही तस्वीर आज गले मिल रही हो, लेकिन मुझे लग रहा है एक हाथ से गले मिलती है और एक हाथ से कुछ और करती है। इस पर प्रकाश अंबेडकर ने भी एक नज़र डाली है और इस पर बड़ी खबर लिखी है जो आपको मैं बताऊंगा। और कोरोना के टीकाकरण में बत्तीस हजार करोड़ रुपए का घोटाला हुआ है। मैं कह रहा था कि ये कोरोना बीमारी कुछ नहीं तो कुछ फर्जीवाड़ा जरूर है, और आज बत्तीस हजार करोड़ का घोटाला सामने आ गया है। बड़ी खबर यह है कि अमेरिका के राष्ट्रपति ने देश को जेनोफोबिक कह दिया है। जेनोफोबिक का मतलब क्या होता है इस वीडियो में हम आपको समझाएंगे और बताएंगे आखिर जेनोफोबिक क्या है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं और छेदू चमार के बारे में भी जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पराग और आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। छेदू चमार को लेकर के लोकसभा चुनाव बहुत जोरों शोरों से हो चुका है। छेदू चमार ने कहा कि मैं जब जीतूंगा उसके बाद जो अधिकारी हमारे ऊपर डंडे लाठी से प्रहार किए हैं, हमको भगाने का काम किए हैं, मैं उसका बदला जरूर लूंगा। और आपको बड़ी खबर बता दें, जो इस समय कांग्रेस पार्टी गले मिल रही है, रोहित वेमुला उन्हीं के सरकार में था, उसको इंसाफ नहीं मिल पाया है। रोहित वेमुला दलित समाज में एक ऐसा व्यक्ति था जो पढ़ने में काफ़ी होशियार था। आखिरकार उसे जातीय समीकरण में डालकर उसको डिप्रेशन में डाला गया ताकि उसने अपने जीवन को समाप्त कर दिया।
और इन तमाम खबरों पर हम एक एक पॉइंट की बात करेंगे, एक एक बात को समझाएंगे आखिर भारत को क्यों कहा गया जेनोफोबिक, अमेरिका के राष्ट्रपति ने क्यों कहा। अब जेनोफोबिक का मतलब क्या होता है आपको बताते हैं, लेकिन पहले आपको बता दें अमेरिका के राष्ट्रपति भारत को जेनोफोबिक देश बता दिया है। क्या आपको जेनोफोबिक के शब्द का मतलब पता है तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए। धर्मेंद्र सिंह ने इसे लिखा है, तो आपको बता दें जेनोफोबिक का मतलब क्या होता है। दरअसल जब मैं गूगल पर गया और गूगल पर जब मैं डिक्शनरी पर गया तो मुझे पता चला कि जेनोफोबिक का मतलब विदेशियों के प्रति अत्यधिक नापसंदगी या डर दिखाना होता है। तो भारत अब जो लोग कहते थे कि भारत का डंका विदेशों में बज रहा है, अब अमेरिका जैसा देश कह रहा है कि मुझे भारत पसंद नहीं है। आप इस बात का अंदाज़ा नहीं लगा सकते। जिस देश के वजीर आजम कहते हैं कि मेरा झंडा हर देश में गड़ा हुआ है, और हर देश के राष्ट्रपति कह रहे हैं मैं भारत को नापसंद करता हूं, जेनोफोबिक करता हूं, तो ये बड़ी खबर है। और कोरोना, जो कोरोना आया था उसमें बड़ा घोटाला सामने आया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा बत्तीस हजार करोड़ का घोटाला सामने आया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। सुप्रीम कोर्ट में एक और याचिका दायर हुई है बत्तीस हजार करोड़ रुपए का। तो कोरोना में टीकाकरण के दौरान बत्तीस हजार करोड़ का घोटाला सामने आया है। नई दिल्ली में सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर हुई है। तो ये बड़ी खबर है और मैं कह रहा हूं कि ये फोर्स करके जो टीकाकरण लगा था वो फोर्स किया गया था, जबरदस्ती लगवाया गया था। यदि आप नहीं लगवाते तो गांव में लोगों को राशन नहीं मिल रहा था। यदि आप टीका नहीं लगवाते तो आपको बाहर देश नहीं जाने दिया जा रहा था, अपने ही देश में ट्रेवल नहीं करने को मिल रहा था। तो ये बड़ी खबर थी कोरोना काल पर सच्चाई की। और प्रकाश अंबेडकर ने कहा कि राहुल गांधी के इस झूठे प्यार में मत फंसिए, ये ऐसे सपोले हैं जो अपने आप को भी नहीं छोड़ना चाहते, तो फिर दलित समाज को कैसे छोड़ देंगे। ये दलित आदिवासी मुस्लिम का इश्क विश्क सब दिखावा है, उनको बस हमारे वोट चाहिए और कुछ नहीं। अब बताइए ये बीजेपी आरएसएस से कैसे अलग हैं। तो इस पर हम नज़र डालेंगे और आपको रोहित वेमुला के बारे में स्पष्ट बताएंगे और रोहित बेमुला की जानकारी आपको देने की कोशिश करेंगे। रोहित वेमुला की संस्थानिक हत्या, रोहित वेमुला केस में तेलंगाना पुलिस ने फाइल बंद कर दी है, लेकिन तेलंगाना पुलिस ने क्लोजर रिपोर्ट में लिखा है कि रोहित वेमुला ऐसी समाज का नहीं था, उसे डर था कि उसकी असली जात का भेद खुल न जाए, इसीलिए डर से उसने खुदकुशी कर ली। जातिवाद से तंग आकर रोहित वेमुला सत्रह जनवरी दो हज़ार सोलह को आत्महत्या कर ली थी। लोगों ने इसे संस्थानिक हत्या करार दिया था। पुलिस ने इस मामले में तब सिकंदराबाद के सांसद Bandaru Dattatreya, MLC Ramchandra Rao, vice chancellor Appa Rao, ABVP के नेता और तत्कालीन महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी को आरोप मुक्त कर दिया है। आरोप है कि इन सब ने मिलकर रोहित वेमुला को परेशान किया और उसे हॉस्टल से निकलवा दिया, उसकी स्कॉलरशिप रुकवा दी और उसे खौफनाक कदम उठाने के लिए मजबूर कर दिया। लेकिन तेलंगाना पुलिस ने आज फाइल बंद करके हाई कोर्ट में क्लोजर रिपोर्ट जमा कर दी। तेलंगाना की कांग्रेस सरकार के पास रोहित वेमुला को न्याय दिलाने का मौका था, लेकिन वह शर्मनाक है कि उसने ऐसा नहीं किया। इस बारे में आपकी क्या राय है? सोचिए, जिस तेलंगाना राज्य में कांग्रेस की सरकार है वहां पर तो रोहित वेमुला को इंसाफ दिलवा नहीं पाई, और बात करते हैं पूरे देश में इंसाफ दिलाने की। खैर, स्मृति ईरानी को और अप्पा जी को और जो है सांसद जी को आज इस केस से छुटकारा मिल चुका है, लेकिन दलित समाज इन्हें कभी माफ़ नहीं करेगा, फिर चाहे वो बीजेपी हो फिर चाहे वो कांग्रेस हो, दोनों एक ही कैटेगरी के हैं। इन दोनों को कभी दलित समाज नहीं माफ़ करेगा। और इस मामले पर आज दलितों के सबसे बड़े नेता बनने वाले अखिलेश यादव ने भी एक शब्द नहीं बोला है कि कांग्रेस की सरकार तेलंगाना में है और तेलंगाना की सरकार यदि चाहती तो इस मामले को उठा सकती थी और रोहित वेमुला को इंसाफ दिलवा सकती थी। लेकिन रोहित वेमुला को इंसाफ तो नहीं मिला, लेकिन उनके गुनाहगारों को आज छोड़ दिया गया। तो कांग्रेस इस बार तो बिल्कुल मुंह की खाएगी और उसके साथ साथ बीजेपी भी जाएगी। जिस दिन दलित समाज ये समझ जाएगा कि मेरा हक, मेरा अधिकार कौन दिला रहा है। खैर, अखिलेश यादव को दलित समाज जितना ही नापसंद करे उतना ही बेहतर है, क्योंकि दलित समाज के लिए अखिलेश यादव भी घातक हैं। जो दलित समाज अखिलेश यादव के साथ है उसे कम से कम अपने समाज की पक्ष तो रखनी चाहिए थी। खैर, ये राजनीतिक मामला है और आपको एक सबसे बड़ी खबर आपको बताते हैं। ये तस्वीर आप देखिए, ये तस्वीर है कन्हैया कुमार की। कन्हैया कुमार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कहते हैं कि नरेंद्र मोदी जी जब अपने माँ से मिलने जाते हैं तब वहाँ पर कैमरा लाकर जाते हैं, लेकिन आज इनकी तस्वीर कैसे आई? क्या ये कैमरा के बिना गए थे या फिर कैमरा लेकर जाना इनके लिए परमिशन था, अलाउड था? आप लोगों की इस पर राय जानना बहुत ज़रूरी है। रोहित वेमुला देश का, दलित समाज का सबसे पढ़ा लिखा इंसान था, उसको मेंटली टॉर्चर किया गया, उसको जातीय तौर पर टॉर्चर किया गया, इसीलिए उसने आत्महत्या कर ली थी और आखिरकार उस मामले में रफा दफा करके तमाम आरोपियों को मुक्त कर दिया गया है। इस पर आप लोगों की क्या राय है, क्या प्रतिक्रिया जानना बहुत ज़रूरी है। इस वीडियो में बस इतना ही। जय भीम, नमो बुद्धाय।